नमस्ते, वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज का हमारा विषय है आचार्य चाणक्य के अनुसार ऐसी कौन सी बातें हैं जो मृत्यु के समान हैं। दुष्टा भार्या सठम मित्रम भृत्या च उत्तरदायकः ससर्पे च गृहे वासो मृत्युरेव न संशयः। अर्थात कटुभाषणी और दुराचारणी स्त्री, धूर्त स्वभाव वाला मित्र, उत्तर देने वाला नौकर और सर्प वाले गृह में रहना, ये बातें मृत्यु स्वरूप ही हैं, इसमें कोई संदेह नहीं। अब विमर्श, अर्थात जब पति कहीं बाहर से घर पे आए और उसके साथ बजाय उसकी बातों को सुनने के, उसको शांति से प्रेम से बातें करने के, उसके साथ वाद विवाद अगर हो या फिर छोटी छोटी बातों पे आपस में बिना कारण विवाद होने लगे या दुराचरण करने वाली स्त्री हो घर में, तो ये स्थिति आचार्य चाणक्य के अनुसार मृत्यु स्वरूप मानी गई है। दूसरा, धूर्त मित्र। धूर्त मित्र किसे कहा जाता है? मुखम पद्मा दलाकारम वाचा चंदन शीतला हृदयम क्रोध संयुक्ता त्रिविधम धूर्त लक्षणम। आचार्य चाणक्य धूर्त व्यक्ति के लक्षण बताते हैं कि जिसका मुख कमल के समान प्रसन्न हो, जिसकी वाणी चंदन के समान शीतल हो, जिसका हृदय क्रोध से युक्त हो, इस त्रिपुटी से युक्त होना धूर्त का लक्षण है। जो चोर से कहे कि चोरी कर ले और साहस से कहे कि जागते रहना, ऐसा धूर्त भी मृत्यु रूप ही है। धूर्त कहीं भी धोखा देकर मित्र के लिए मृत्यु का कारण बन सकता है, इसलिए हमेशा सतर्क रहें। एक बार और इस बातों को हम जानेंगे, क्योंकि हमारे आसपास अक्सर ऐसे लोग रहते हैं जिन्हें हम पहचान नहीं सकते। आचार्य चाणक्य के अनुसार जो कमल के समान प्रसन्न मुख वाला हो, जिसकी वाणी तो शीतल हो किंतु हृदय क्रोध से युक्त हो, ये तीन लक्षण धूर्त व्यक्ति के होते हैं। अब उत्तर देने वाला नौकर, उत्तर देने वाला नौकर भी मृत्यु के समान ही होता है कि जहाँ छोटों का द्वारा बड़ों का अपमान हो, वो जगह बड़ों के लिए मृत्यु स्वरूप ही होती है। और सांप वाले घर में रहना तो मृत्यु रूप है ही। धन्यवाद। इसी तरह के वेदोक्त विचारों के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने कीमती सुझाव कमेंट बॉक्स में हमें बताइए। धन्यवाद।